तो Hi Friends Mai hu aapka होस्ट एंड दोस्त Commando Bhai, और आज मैं आप लोगों के लेके आया हूँ Pulanger Pump और HTP machine में कौन सी आ, मशीन बेहतर है और HTP और Pulanger Pump में आ, क्या अंतर है, मैं ये चीज़ आपको यहाँ पर आ, बताने आया हूँ। बहुत से मेरे जो सब्सक्राइबर हैं वो जो नया वॉशिंग सेंटर खोल रहे हैं उनको पता ही नहीं है कि HTP machine कौन सी लें, Pulanger Pump कौन सा लें। वो मुझसे पूछ रहे हैं कितने नंबर का Pulanger Pump लें। तो Pulanger Pump जो होता है आ, उसमें आ, मशीन जो होती है पीछे जो मोटर होती है एचपी में, उसके हिसाब से वो Pulanger Pump होता है। कुछ दो एचपी का, कोई ढाई एचपी का, कोई तीन एचपी का, कोई चार एचपी का। तो ये Pulanger पंपों का आ, एक आ, वो होता है जो आ, जिस नाम से जाना जाता है कि यार कितने एचपी का Pulanger Pump है। और HTP में क्या होता है, नंबर होते हैं, पचास नंबर, पचपन नंबर, सत्तर नंबर, पिचानबे नंबर, सौ नंबर, अस्सी नंबर, ये नंबरों के हिसाब से HTP machine जानी जाती है। तो आ, दिखने में कैसी होती है तो हम यहाँ पर आपको दिखाएंगे कि ये मशीन दिखने में कैसी होती है। तो ये यहाँ पर HTP machine है और ये इसमें एक मोटर लगी होती है और आगे एक अस्सी नंबर का, चालीस नंबर का या पचास नंबर का plunger sorry HTP machine होती है। तो इसमें क्या अंतर है, Pulanger Pump होता है वो दिखने में कैसा होता है, तो ये देखिए यहाँ पर Pulanger Pump में एक मोटर लगी होती है और आगे एक plunger होता है। Plunger इंडिया में अब मुझे तो नहीं पता है यार कहीं मैन्युफैक्चर होता है, इंडिया में शायद कहीं मैन्युफैक्चर नहीं होता है। ये कोरिया, इट, इटली और जर्मनी, इस तरह चाइनी जो जो भी plunger आता है लगभग चाइना से ही इंपोर्ट इंडिया में आता है और यहाँ पर इस इसमें मशीन या मोटर लगा के बेचा जाता है। और अब आते हैं इन दोनों की मेंटेनेंस के बारे में कि चलो मैं सवाल ले लेता हूँ जो कुछ मेरे कस्टमरों ने मुझसे सवाल पूछे हैं Pulanger Pump और HTP के डिफरेंस में। तो पहला सवाल था देखने में कैसा होता है, तो मैंने आपको बता दिया HTP pump देखने में ऐसा होता है और Pulanger Pump देखने में ऐसा होता है। दूसरा है काम कैसे करता है, तो ले चलते हैं आपको। सबसे अच्छा मैं आपको अपनी मशीनों के पास ले चलता हूँ। मेरे पास HTP machine भी है और Pulanger Pump भी है, तो मैं आपको दोनों को दिखाता हूँ, दोनों का कंपेयर करते हैं कि दोनों का आ, क्या रिस्पॉन्स है। तो चलते हैं मेरी मशीन के पास। फ्रेंड्स मेरा तो HTP pump यहाँ कबाड़ खाने में मेरे स्टोर एक्स्ट्रा जो स्टोर रूम है यहाँ पड़ा है। तो HTP में देखो आप क्या होता है, ये मोटर होती है, ये ओसवाल की मोटर है, तीन एचपी की मोटर है और ये है अस्सी नंबर का pump.
तो इसमें एक मटका होता है, एक लोडर अनलोडर पाइप ये गेज लगा होता है। यहाँ पर तीन पिस्टन होते हैं इसमें। तो जो HTP जो मशीन है, इसका जो स्टॉक है, वो Plunger के मुकाबले कम होता है। तो ये जो है आ, कम स्टॉक करता है पिस्टन को, जिससे वाटर फ्लो तो ज़्यादा होता है, लेकिन एयर जो प्रेशर आता है, जो फोर्स आता है, वो कम होता है। ये सिंचाई करने के लिए, गाड़ी धोने के लिए सही है, लेकिन फॉर्म की जो क्वालिटी है वो अच्छी नहीं होती है। तो ये एक बेल्ट से जुड़ा होता है। ये बेल्ट से, ये मोटर से बिजली से चलाते हैं जो लोग, और जो लोग जनरेटर से चलाना चाहते हैं तो यहाँ पर ये नोब खुलती है, यहाँ पर भी बेल्ट लग के आप जनरेटर से इसको कनेक्ट कर सकते हैं। और दिखने में ये इसका पानी का पाइप है, इनलेट पाइप, जहाँ से पानी आता है। ये बड़ा मोटा पाइप होता है, इतना मोटा पाइप है। तो ये पानी यहाँ से आता है और ये इसके नोजल हैं, एक नोजल ये है, एक नोजल ये है और एक नोजल ये है। ये इसके प्रेशर के खोलने बंद करने का होता है कि आप जिस को चलाते, जिस भी नोब से पानी आप चाहते हैं, ये तीन बार तीन एक समय में तीन जगह से पानी फेंक सकता है। ये इसमें पावर होती है। इसकी मेंटेनेंस में क्या होता है कि इसका डेली इसमें आपने तीनों में ग्रीस डालना पड़ता है। ये ग्रीस इसके अंदर जो पिस्टन होते हैं, ये देखिए ये पिस्टन है तीन, इन पिस्टनों में ग्रीसिंग होती है। तो मेरे पास तो ये फालतू पड़ी है, क्योंकि ये पानी का जो वाटर फ्लो है ये कम से कम 30 से 35 लीटर प्रति मिनट फेंकता है। हालांकि मैंने इसमें गन भी लगाई, लेकिन गन के मुकाबले जो इसके आगे जो लड्डू जैसा लगता है उसका प्रेशर ज़्यादा है। ये गन लगा के इसका प्रेशर कम होता है, ज़्यादा पानी। ये है इसका आ, ये जो छोटा वाला पाइप है ये पानी को वापस फेंकता है, बैक फेंकता है। तो ये गन लगाने के बाद पानी ये पीछे बैक ज़्यादा फेंकने लगा है और यहाँ से पानी का प्रेशर ज़्यादा अच्छा नहीं आता है, आ, लेकिन प्रेशर ठीक ठाक है। एक आप बाइक हो गया, सॉरी ट्रक हो गया, जे, जेसीबी हो गया, ट्रैक्टर वगैरह आप इससे धो सकते हैं। और इसमें मेंटेनेंस जो इसकी रबड़ रिंग होती है, इसके अंदर जो ये पिस्टन होता है इसमें ग्रीसिंग करनी पड़ती है और इसका रिपेयर किट आता है जो आपने समय समय पर चेंज करना पड़ता है इसको। तो इसमें मेंटेनेंस होती है। फिलहाल पानी लीकेज की प्रॉब्लम भी आती है, कई बार यहाँ से पानी लीकेज होता है, इसके यहाँ से पानी लीकेज होता है, इसके आगे से पानी लीकेज होता है। तो यार अब मैं इसको निकाल के दिखा नहीं सकता क्योंकि काफ़ी भारी मशीन होती है और यहाँ पर मेरा जो सीमेंट विमेंट कई सामान रखा हुआ है। तो और ये मेरा Plunger Pump है, ये अभी भी सही है, सही काम कर रहा है, बस इसका यूज़ मैं अभी करता नहीं, मैं अभी नई मशीन लाया हूँ। तो मैं अभी ले चलता हूँ आपको Plunger Pump की तरफ। ये थी HTP machine, यानी आप ये देखिए, ये इसके आगे 80 नंबर का pump लगा हुआ है और ये मोटर लगी हुई है, तो इसे वो कहते हैं HTP machine. तो फ्रेंड ये है Plunger Pump. अभी आप इसकी कंपनी में मत जाओ, शक्ति या कुछ इस कंपनी में मत जाओ। अगर मैं इसको निकाल दूं तो ये दिखने में कैसा दिखेगा। तो ये मैं इसकी गन है, मैंने इसको मैं छोटी गन लगाई है। तो ये होती है इसकी मोटर, ये देखिए, ये मोटर होती है, सभी Pulanger पंपों में सेम मोटर होती है। यहाँ से दिखाता हूँ, ये होती है मोटर इसकी। सभी Pulanger पंपों में ऐसी मोटर आएगी, कुछ दो एचपी की, ढाई एचपी की, तीन एचपी की, ये चार एचपी वाली है। उसके साथ ये ये जो चीज़ जुड़ी है इसको बोलते हैं Pulanger. इसका जो स्टॉक रेट होता है बहुत ज़्यादा होता है HTP के मुकाबले। और ये है इसका नूब है, एक गेज है जिससे आप प्रेशर को कम ज़्यादा कर सकते हैं। और ये होता है इसमें एक ऑटो कट, जो गन को छोड़ते ही रिलीज करते ही ये एक स्टॉक मारता है, यहाँ से स्टॉक पीछे मारेगा और ये पूरी मशीन को बंद कर देता है, ना मशीन चलेगी ना पानी आएगा। तो ये होता है Pulanger pump. इससे आप फॉर्म भी कर सकते हैं। इसका जो वाटर फ्लो है, वाटर फ्लो कम से कम दस से बारह, बारह पंद्रह लीटर प्रति मिनट फेंकता है। तो ये Pulanger होता है, ये मोटर से जुड़ा होता है। तो ये चीज़ होती है Pulanger pump में। Pulanger pump में खाली आपको क्या दिखेगा, एक मोटर दिखेगी और आगे से ऐसा Pulanger pump जुड़ा होगा और आगे इसके ब्रास बॉडी होती है। तो आप कंफ्यूज मत हो, आपने जब भी Pulanger pump देखना है तो इस तरह का Pulanger pump होता है। उसमें एक यहाँ पर आ, इसके Pulanger से जुड़ा हुआ मीटर भी लगा होगा, नोब भी होगी, मोटर भी होगी, कोई बेल्ट वेल्ट का झाड़ नहीं होता इसमें। तो चलते हैं फिर अब ये तो इसकी मोटी मोटी जानकारी होगी। इससे आप फॉर्म कर सकते हैं। और फॉर्म क्या है ना, आपने ऐसी वाली लेनी है बड़ी सी, हालांकि ये वेवेक्स कंपनी की फॉर्म कैन है और आजकल इसने इन्होंने थोड़ा अपडेट कर दिया है इसको। और बस इतना ही था। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपने देखा कि Pulanger pump कैसा दिखता है और HTP machine कैसी दिखती है। और काम करने का क्या है कि HTP जो मशीन है इसके लिए आपको भरपूर पानी चाहिए, क्योंकि ये कम से कम 30 लीटर या 35 लीटर या उससे भी अधिक मात्रा में पानी का फ्लो रेट जो है, पानी का जो फ्लो रेट है बहुत ज़्यादा होता है, बहुत ज़्यादा पानी लगता है इसमें। आप जो दुकानों में पाँच सौ लीटर या 2000 लीटर या 5000 लीटर की सिंटेक्स रख के अगर काम करना चाह रहे हैं तो HTP machine आपके लिए नहीं है। अगर आपके पास खुद का कुआं वगैरह है आ, या पानी का अच्छा आपके पास इंतजाम है तो HTP आप रख सकते हैं। और लेकिन इसमें क्या है कि आप फॉर्म नहीं कर सकते क्योंकि वाटर फ्लो ज़्यादा है, तो आप इससे फॉर्म अच्छी क्वालिटी का नहीं कर सकते हैं। कुछ लोग गन लगा के, फॉर्म कैन लगा के फॉर्म करते हैं, मैंने भी किया, लेकिन फॉर्म की क्वालिटी अच्छी नहीं आती है, पानी बहने वाला फॉर्म इसमें निकलता है, अच्छी क्वालिटी नहीं आती है। अगर आप HTP machine आपके पास है तो आपने कंप्रेसर लेना है एक और फॉर्म टैंक लेना है, तो आप एक बेहतरीन फॉर्म कर सकते हैं। लेकिन अगर आप Plunger pump लेना चाह रहे हैं तो Pulanger Pump से अगर आप लेना चाह रहे हैं कमर्शियल तो कम से कम चार एचपी का लीजिए या तीन एचपी का लीजिए, बहुत अच्छा होता है, कार वगैरह धुल जाती है। और जो चार एचपी का है उससे ट्रैक्टर और ट्रक वगैरह भी आप धो सकते हैं और इससे आप बहुत ही बेहतरीन फॉर्म भी कर सकते हैं और इसकी मेंटेनेंस भी जीरो होती है, आपको कुछ मेंटेनेंस नहीं करनी है। बस इसके रबड़ जो है, वो जो पिस्टन में रबड़ होते हैं वो घिस जाते हैं तो इसका प्रेशर डाउन हो जाता है। तो आप जब भी Pulanger Pump लेंगे तो आप दुकान वाले से कहेंगे कि भाई साहब इसका रिपेयर किट भी हमें दो। अगर बाई चांस इसका पिस्टन टूटता है या अंदर की क्रैंक टूट जाती है तो ये पार्ट्स अवेलेबल हो जाएंगे। इस चीज़ की आप गारंटी ले सकते हैं या आप एक्स्ट्रा में ख़रीद सकते हैं ये पार्ट्स, क्योंकि बाद में जो ये मशीन वाले होते हैं ये हमें कुछ पार्ट्स नहीं देते हैं, लेकिन फिर भी दो ढाई साल ये मशीन बहुत ही अच्छी तरह से काम करती है। और कुछ लोग, अच्छा एक बात और सुन लो कि कुछ लोग क्या कर रहे हैं कि इसका ऑयल बहुत जल्दी जल्दी चेंज कर दे रहे हैं। तो भाई साहब इसका ऑयल कम से कम आप एक साल या डेढ़ साल में चेंज कर सकते हो, उससे पहले मत करना, क्योंकि इसके ऑयल का कोई ज़्यादा काम नहीं है। खाली इसके अंदर एक क्रैंक रॉड होती है वो घूमती है, बाकी तेल जलता नहीं है। तो आप जल्दीबाजी ना करें तेल को चेंज करने में, कम से कम एक साल डेढ़ साल आप चलाइए, उसके बाद चाहें तो तेल चेंज कर सकते हैं। और उस चेंज करने के बाद उस तेल को आपने फेंकना नहीं है, उसको आप अपनी बाइक में या कार में यूज कर सकते हैं, क्योंकि ये तेल जलता नहीं है, जला हुआ तेल नहीं होता, खाली ये घूमता रहता है, एक लुब्रिकेंट के लिए होता है। तो और मेंटेनेंस, रिपेयर और मेंटेनेंस क्या है कि Pulanger Pump में कम रिपेयर और मेंटेनेंस होती है, Pulanger HTP machine में ज़्यादा मेंटेनेंस करनी पड़ती है, ज़्यादा रिपेयरिंग करनी पड़ती है, बार बार ग्रीसिंग करनी पड़ती है, वाटर लीकेज की प्रॉब्लम बार बार देखनी पड़ती है। तो ये प्रॉब्लम है HTP के साथ आती है। और प्लस पानी का ज़्यादा फ्लो है इसमें, पानी ज़्यादा मांगती है। और क्या है कि बिजली का बिल भी ज़्यादा आएगा और इसके लिए कम से कम आपको कमर्शियल बिजली का कनेक्शन चाहिए। और जो Pulanger Pump है इसके लिए आपको कमर्शियल की ज़रूरत नहीं है, चाहो तो अपने घर के मीटर से चला लो, लेकिन दुकान में कंपलसरी होता है कि आपने कमर्शियल मीटर लगाना ज़रूरी है, तो उसका बिल भी इसमें कमी आता है, क्योंकि ये चाइनीज़ चार एच पी, चाइनीज़ दो एच पी, चाइनीज़ तीन एच पी होती है, ये बहुत कम लोड लेती है, बिजली का कम बिल आता है। और बस यही थी जानकारी। तो आपको कैसी लगी ये जानकारी आप कमेंट के माध्यम से पूछें। अगर मैं कोई चीज़ बताने भूल गया हूँ या कोई सवाल आपके मन में है जो आप मुझसे पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से या मुझे फ़ोन नंबर के माध्यम से इन नंबरों पे फ़ोन कीजिए या मुझे वीडियो कॉल कीजिए या जैसा भी आपको सही लगता है व्हाट्सएप पे फ़ोटो भेजिए, तो मैं उसी प्रकार से आपकी हेल्प कर पाऊँगा और आपको सही तरीके से सही जानकारी दूंगा। अगर आपके पास HTP machine अच्छा खासा काम कर रही है, खाली एक फॉर्म करने के लिए आप Pulanger Pump लेना चाह रहे हैं, तो छोटे-छोटे पाँच से दस हज़ार रुपये के Pulanger Pump आ जाते हैं, जेपीटी के, स्कॉर्पियो के, कार्चर के, कई प्रकार की कंपनियां हैं जो बहुत सस्ते सस्ते Plunger Pump बेचती है छोटे छोटे, तो आप वो भी ले सकते हैं, उससे भी आप फॉर्म कर सकते हैं। और चलो ठीक है, अब ज़्यादा चीज़ मुझे आ नहीं रहा है क्या मैं बताऊं। तो अगर आप HTP या Pulanger Pump लेना चाह रहे हैं तो मैं आपको कहूँगा कि आप Pulanger Pump लीजिए। अगर आपकी नई नई दुकान है तो Pulanger Pump एक मशीन आ, ले सकते हैं आप, आराम से उससे पैसा कमा सकते हैं, फॉर्म भी कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और थैंक यू।